Hello friends, welcome to my channel. आप सभी के लिए एक नई रेसिपी लेके मैं चली आई हूँ। तो आज का जो रेसिपी है वो बहुत ही यूनिक है और यूनिक तरीके से मैं बनाई हूँ। तो आपके साथ वही रेसिपी मैं आज शेयर करने वाली हूँ, मैं किस तरह से ये रेसिपी बनाऊँगी। तो इसका नाम है dhania matar ki sabji. तो dhania matar ki sabji मैंने किस तरह से बनाई है तो स्टेप बाय स्टेप मैं वही शेयर करने वाली हूँ। तो आप मेरे वीडियो पे बने रहिए। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मुझे क्या-क्या चाहिए मैं बता दे रही हूँ। दो कटोरी में मटर ले ली हूँ, एक कटोरी में एक अदरक का टुकड़ा और मटर है, और अलग से मैं एक कटोरी मटर ले ली हूँ और छोटी कटोरी में धनिया पत्ता और एक हरी मिर्च और दो लहसुन मैंने ले लिया है। तो ये मेरा मेन इंग्रेडिएंट है ये रेसिपी को बनाने के लिए। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, तो आप लोगों देखते रहिए। तो और फिर मैंने चार पीस आलू ले लिया है, ज़्यादा मैं आलू नहीं लूँगी, चार पीस ले ली। टू टेबल स्पून टमाटो प्यूरी ले ली हूँ। अब मैं मटर और अदरक को दरदरा करके पीस लूँगी, ज़्यादा मैंने मेही पेस्ट में नहीं करूँगी। और मैं धनिया पत्ता को और दो लहसुन और एक हरी मिर्च को भी मैं अभी दरदरा पीस लूँगी। तो मेरा पेस्ट पूरा रेडी है। अभी मैं अपने किचन में चले जाती हूँ। तो अभी किचन में मैं कढ़ाई में तेल डाल दी हूँ। तेल मेरा थोड़ा गर्म होगा, अभी मैं आलू को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो आलू का फ्राई होना इस रेसिपी पे बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आलू जितना अच्छा फ्राई होगा, जितना अच्छा उसका ब्राउनिश कलर आएगा, तो वो पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो उसको मैंने अच्छा से फ्राई कर लूँगी अभी। तो ये रेसिपी अगर आप सभी को अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना। तो मेरा आलू फ्राई हो चुका है, अभी मैं उसको एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। तो अभी मैं कढ़ाई में हाफ टेबल स्पून जीरा और दो सूखा मिर्चा मैं दे दी हूँ। अभी मैं जो मटर और अदरक का जो पेस्ट था दरदरा में जो मैं पीसी हुई थी ग्राइंडर में, उसी को मैं अभी कढ़ाई में दे दिया है। तो अभी उसको अच्छे से मिक्स करके मिक्स कर लूँगी, उसको अच्छा से मैं भूंज लूँगी पूरा। अभी मैं जो धनिया का पत्ता का जो पेस्ट मैं बनाई थी उसको मैं दे दे रही हूँ। तो उसको भी अच्छे से इसके साथ अच्छे से मैं मिला के भूंज लूँगी, क्योंकि उसको अच्छे से फ्राई करना ही इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और स्वाद अनुसार मैं नमक दे दे रही हूँ और हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ हल्दी पाउडर दे दिया है। उसको अच्छे से मैं मिला ले रही हूँ। और आप देख ही सक रहे हैं, मैं ऑयल का इस्तेमाल बहुत मैंने यहाँ कम किया है। और पूरा पूरी ये हेल्दी एक रेसिपी है, आप सभी कोई खा सकते हैं और अच्छे से आप देख के बना भी सकते हैं। तो मैं अच्छे से इसको मिला ले रही हूँ। अभी इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दे रही हूँ, क्योंकि मेरा वो अच्छे से फ्राई हो गया है, मैं अच्छे से भूंज ली हूँ। उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर से मैं उसको अच्छे से मिला ले रही हूँ।
अभी मैं इसमें टू टेबलस्पून टमाटो का प्यूरी मैं दे दी हूँ। अभी उसको भी मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ। अभी मैं red chilli powder दे दे रही हूँ। तो आप इसको दे भी सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं, ये पूरा पूरी {optional} है। तो मैं इसमें दे रही हूँ, तो मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी। और ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा यमी होने वाला है और आप घर में ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। और मैं जिस तरह से बना रही हूँ उसी तरह से आप बनाइएगा। तो इसमें मैं आलू ऐड कर दी हूँ, फ्राई किया हुआ आलू, और जो मटर मैं दिखाई थी एक कटोरी उसको भी मैं इसमें अभी ऐड करके उसके साथ मैं अभी उसको अच्छे से भूंज लूँगी। और सबसे मेन बात यहाँ हो रहा है कि हम लोग यहाँ बहुत कम तेल का यूज़ कर रहे हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है खाने के लिए। तो इसमें मैं थोड़ा पानी ऐड कर दी हूँ। मेरा मसाला अच्छा से हो गया है। तो इसमें मैं ज़्यादा पानी ऐड नहीं करूँगी, हाफ गिलास या उससे थोड़ा सा ज़्यादा आप दे सकते हैं, क्योंकि ये पूरा मतलब ग्रेवी टाइप होगा, ज़्यादा पानी पानी नहीं होगा। तो ये मेरा तब तक रेडी होने वाला है। थोड़ा सा ये उबल जाए, थोड़ा सा ये ग्रेवी ग्रेवी हो जाए तो, तो मुझे लगेगा कि ये मेरा कंप्लीट हो गया है। तो इसमें मैं अभी हाफ टेबलस्पून garam masala ऐड कर दी हूँ। तो garam masala इसमें देने से उसका जो टेस्ट है उसका दुगना हो जाता है। तो मेरा पूरा पूरी कंप्लीट है। अब मैं इसको एक कटोरी में निकाल ले रही हूँ। तो आप देख ही पा रहे कितना डिलीशियस दिख रहा है और खाने में तो ज़्यादा ही टेस्टी होगा।